अगवान के श्री चरणों में हम लोग प्रणाम करते हैं प्रेजनों कलम लोगने श्रीमद भावत का महत्मे शुना महिमा आजन्मा मात्रम अभियेन सटेन किंचित चित्तम विधाय शुक्रिशास्त्र गथान पीता चांडाल वच्चा खरवत बनतेन नीतम मिथ्या स्वजन मजननी जनी दुखभाजव अर्थात मनुष्य का सरीर लेकर के जिसने भगवान की गधा नहीं सुनी मानो पसुँँ की तरह जीव जानोरों की तरह अपना जिन्दियन जीवन बेकार खो दिया अकिला मिल्भुवनन अद्देई निर्धनास्तेई विधन्या हाँ इस धर्ती पर वो गरीब विधन्य है कौन गरीब निवस्ति रिधे शाम स्री हरे भक्ति रेकाहा जिनके रिधे में भगवान की भक्ती रहती है वो गरीब भी धन्या है क्या? क्योंकि हरी रपी निजलो कम सरवतातो विहायव भगवान हरी अपना वैकुंड चोड़ करके उनके रिधे में रहते हैं तो गरीब की जगे दुनिया के लक्षमी पती को अपने दिधे में रतकर के वो गरीब धन्य है जो भगवान की कथा सुनते है अजारे शंशारे सारे संशारे के अंदर भागवसार है मादम के कुछ लोग थे परिक्षित साक्षी या स्रमन कता है और तिक तिक अथने है हमारी मुक्ती के अंदर महराज सुगदेव जी कहते हैं परिक्षित की साक्षी है साथ दिन में मुक्ती हुई परिक्षित ने का यदि साथ दिन में मुक्ती ने हो मैं साक्षी हूँ, मैं तुम्हें दिलाऊंगा हूँ अब हम लोग शिमत भागत की सुरू करते हैं भागत का अक्षर, पहला अक्षर जैसे सुरू होता है जनमाद यश्य शन्श्क्रित वाज़ा में एक थोड़ी सी में बहुत बड़ी बात भरी देते हैं जनमाद यश्यह यश्य जनमाद ही जो भगवान जो है जिनका जनम नहीं हुआ है किस भगवान का जनम नहीं हुआ है पर जिस से हम सब जनमे हैं समुद्रो ही तारंगा है नचे समुद्रो तारंगा तरंग से समुद्र थोड़ी है समुद्र से तरंग है इसी तरह हम से भगवान नहीं है हम भगवान से जनमार देश भगवान का कभी जनम नहीं हो था तो ये जनमाश्ट execut राम नहीं क्यों मनाते है गाफ भगवान जनमे नहीं है भै प्रगट कृपाला इस दिन भगवान प्रगट हुएं क्या हुए हैं जैसे आप माचिस रगटते हैं तो आग प्रगट हुई तो जन्म दिन मनाते हैं किया अग का पहले से थी स्तिली में आ गई रगड़ी तो आ गई इसी तरह ब्रह्मान्द में सब का जनम हुआ है लेकिन भगवान का कभी जनम होता नहीं भै प्रगट क्रिपाला सुरस सुबह आता है तो जनम दिन मनाते हो गया साम आएगी तो जनम दिन मनाओगे थी आगई इसी तरह इश्वर का जनम दिन नहीं होता आ युजा का इससले प्राघक्त्युस्व होता है था गुरसिगा हधू मिश्वर का सदा प्राघकإॉष्व मने जाता है अउन्टों का सदना मुर्ण दिन मना जाता है हां उनका जरम दिन को जोडियों कि मरनम मंगलं घर और अन्य है पुङैंप tenga मजसाद प्रिण तो जन्मा ध्यश्य उसका जन्म नहीं है और आपके प्रल्लब्स म्प्रदाय में ठाकुजी बड़े होते ही नहीं है एक साल के कृष्णु में अभी जन्माष्टमी आगे इनंद के आनंद भयो पिर सालवर पाल पो उसके लाला को बड़ा किया फिर जन्माष्टमी आगी अर पिर जसोदा का लाज चलना सीखा राजा राम जी चलने सीखे एक साल के होते ही वास फिर जन्माष्टमी आगे फिर राम नों में आगे तो देखो ने तो भगवान जनमता है और ने भगवान बूड़ा होता है कभी देखेंगे कृष्ण के सवेट डाडी हो गई लकडी आ वरस सोडशब पुरना हम और वरिश के ठाकुर जी तो पांची वरस के रहते हैं पांच वरस के कामर कनिया साथ वरस रादा गोहीरे रसिया और रादा लाड़ली सदा साथा ही की रहते हैं हम जनमे हैं तो जवान हो रहे हैं जवान हो रहे हैं तो बूड़े हो रहे हैं और बूड़े हो रहे हैं तो मरना पड़ता है परिश्वर का जनम ही नहीं हुआ तो जवान होने का बूड़ा होने का सवाल ही नहीं होता है इसलिए कोई कहें कि बगवान जनमते हैं मरते हैं त लीला करने में कई जिंगा बूड़े हो जाते हैं तो जैपुर में बगवान गोविन देव जी का मंदिर बड़ा सुन्दर है लाखों लोग दर्शन करते हैं एक बार राजा साब जैपुर नरेश दर्शन करने आए गोविन देव जी का तो पुझारी जी ने दोना में बड़िया प्रशाद दिया राजा साब को राजा साब घर गए तो प्रशाद में सफेद बाल बुलाव पुजारी को ये पुजा करते हो कि ना टर पुजारी को लगा पचास साल की नोकरी भी गई और इजट भी किसका बाल है और जड़ से निकल गया मेरा नहीं गुविन देव जी का बाल है किसका बाल है तो राजा साब ने का गोविन देव जी क्या बुड़े हो गए का आपके दादा जी लायते बुड़े तो ही गए अब बताईए एक जूट पे राजा ने का तो ठीक है कल सुब हम देखने आएंगे गोविन देव जी बुड़े हो गये तो जाधन से कीजिए बाल कैसे आजाएगा प्रशाद में अब राजा से बात कौन करे कल सुबाएंगे अब उजारी रादवर हे गोविंद ए गोपार रादवर हो तेरे महाराज एक गल्ती बोले की दो गल्ती बोले अब तो आप ही बचाओ पचास साल की इजद भी गई नोकरी भी गई और राजा सामने कितना अपमानित हो ना पड़े रात पर गोविंद देव जी के सामने रोते रहे सुबह राजा आया और आया तो क्या देगा भगवान के काली लटों में सफेद लट भी लट रही है है को डैगा राज्याने का देगा कि कुछारी जी की चालबा जी है इन वह प्र है आगे है सबे दरंग धिये हैं सबेद लगा ड़ लगा दी अ कि राजा सामंदिर के अंदर चले मंस्डेट पुजारी जाताराजा तो ही जात कि आगए बाल इही आने य। किराजा ज़ान गाए तो गती होगे कि पुछारी जी भी हारान हो गए सारी बात हें दी महराण जी मेरा इबाद्धावा तो मैं तो ऐसी मुझ से निकल गया तो लीला में ठाकव जी क्या होते हैं वोड़े भी हो जाए जवान भी हो जाते हैं और भाएप्रक बच्चे के उजदें। तेकि ने तो बच्चा है, ने वो जवान है, ने मुड़ा है, क्योंकि जनमाद्यश्य उसका जनम ही नहीं हुआ। कि श्रीमद वागवत के 18,000 श्लोकों की पहली हीट है। पहला श्लोक गजगजग पूरी वहाँ हुआ तीसी पह कह देते हैं हम लग तो जनमाद्यश्य दूसरा सब्द यतन्वयादितरतश्य यहाँ भी है, वहाँ भी है। वहाँ भाड़ी माला जाओ, परी नहीं। यतनवयादितरतश्य यहाँ भी है वहाँ भी हमारे ठागो जी कहा हैं? यतनवयादी यहाँ भी है और अभी फोन करो सूर जगा हैं कमकत्ता तो बोलेंके शिर्प है, दिल्ली करो तो बंबे करो तो कि अभी कितने सूरज हैं अभई सूरज तो यह की है पर अभी तो इंडिया में है तो इसका असर यहां तक है उनका असर लोग कहते हैं अभी उनका असर यहां तक है उनका असर पर सच बात यह है कि असर उनका वहां तक है नजर जिसकी जान तक है नजर जिसकी अधिया एक सुएंगे नहीं बगल वाज़ें तो प्रेमियों जन्मा ध्यश्य इस्ष्वर को समझो सुनो इस्वर जनम गया इस्वर मर गया आज कल कई लोग अपने को इस्वर मानते तो अब भगवान लिखते अपने बीचे अब वोड़े भी होते सभे डाडी भी हो जाती अर मर जाती है तो भगवान होए गया कि आज के विज्ञान ने घजब कर दिया साब फूल में कीडा रहता है सा कीडा नहीं मना सका आज का विज्ञानी मिट्टी का एक नमनी बना सका अज का विज्ञानी लेकिन आज के आद्वी ने भगवान जरूर हजारों मना छोड़े अ अच्छा इंसान मनना बड़ा मुश्किल का काम है बगवान मननना में किया है आप तो पांच रुपया पांच आट करोड़ रुपया खर्चा करो तो मापको बगवान मना दिए चैनल लेलीजे और बस सो आदमें को आप मेहना देना सुरू कर दिए बस 200-400 आदमें बगवा बगवान चमतकार बोलें बगवान हो गया है कोई खर्चा कर तो टीवी आना से मिल सका है तो तो मेरे प्रेमियों बगवान इंसान मनना मुश्किल और बगवान बनना सरल है तो जैनमाद भ्याष्य यतों भावत ही कहेंगे भावत ही सुनिए तो भगवान यत जनमाद यस्य यतन्वयाद यतरत चारधेश्वभिज्यह अर्धेश्वभिज्यह रहता है सब जगें पर दिखाई देता नहीं है अग्वान कहां है जरा बच्छा पाएंगे गाय के अंदर दूद कहां रहता है कोई बोले थन में रहता है ना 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 वो तो बच्छडा छोड़ते है तब आता है थन में नहीं रहता है तो पावस्तिय तो आता है गाय के दूद कहां रहता है उत्तर है नसनस में दूद रहता है इसी तरह ठागुर जी कहां रहते है नसनस में रहता है इस दीपक को देखिए किदर देख रहा है यह दाय देख रह कर देख रहागे देख रहां है, आपके देख रहां काट लूस्वर किसी, इस वारों कि रहा हो फिरा कि質 है, इस्वर करता क्या है, उसक्राइब को आपा, इसमेर को ऊपर भिद Two-arse, 6 तक को आपको नीचे, ब्रिदा रखता है, एस... कि यह गर्दा ओपर लीजिए उठाथा जो कि चारदेश्व रहते एक खाबों में खयालों में हरदम पर दावा हम परदे में रहते हैं पड़ा गजब है भगवान के रहता है सब जर्रे जर्रे में जहांकी है पत्ते पत्ते में उसका पता लिखा है लेकिन हम पता खोजने मे जिन्दगी उसका पता कहा है एक पेड के एक लाग पत्ते हैं एक पत्ता आज तक दूसरे पत्ते से नहीं मिला एक लाग पत्ते पीपल में पत्ते तोड़ लिए सो दोसो एक पत्ता दूसरे से आज तक नहीं मिला स्रिष्टी बनी तब से एक आम में हजार आम लगते हैं ए काम दूसरे से नहीं मिला आज तक बने अर्वों खर्मों स्रिष्टी बनी तब से पैदा हो गए लोग पर आज तक अंगुठी का हिसान किसका नहीं मिला अंगुठा कि ता बड़ा है कि अजगल तिरुपदी में एक मसीन लगी है उसको लगाते याया कि अब दो साल पहले इतनी तरिक आए थे लो कि मेरा जैसान मुठा मैं तक तक किसी का अंगुठा इसले साइन तो लोग बना देते हैं पर अंगुठा किसी का कोई तो जमीन करीट ओधो गुठा टिकाव है दो दो टिकाव है तो आपका मोवैल भी गुठा ऐसे खुलता है न दूसरों लगाओ तो खुल लगे तो आज तक ब्रह्मान्ड में अरबों खरबों लोगों का अंगुठा नहीं मिला फिर भी भगवान का पता खुजने में हम जिद्धी बिता देते हैं इसका पता मत खुजना रहते हैं खयालों में ख्वावों में अरदम यह दावा है परदे में रहते हैं चारधे श्वविज्यस्वराठ तेने ब्रह्मरिदाय आदिकवई ब्रह्मा के लिए ऐसा क्यां दिया कि उन्होंने स्रिष्टी बना दि ऐसे भगवान को उप्रणाम करते भगवान का रूप क्या है भाई कल बताया सत्चित आनन्द आज तिनों को एक कर रहे हैं सत्यम् परम् थीम्ही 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 कुले सत्यानारण भगवान की यहु शत्या ब्रतम सत्यापरम द्रिशत्याम सत्यास्ययोनिम निहितन्य सत्यास्यास्यास्याम ब्रत्यास्यानेत्रम सत्यात्मकं द्वाम शरणं दस्तरे भगवान सत्यां सत्या ब्रत्यां सत्यापरम है द्रिशत्याम है सत्यास्ययोनिम छुप पहाओ अभी सच में है, सत्यका सत्य है वो wherever you wish wand क्या है, इस्वरो मौन है किद्गी लाइट में दिपक की रोश्नी में कřियो गिता जी का पाड करते हैं पर किद्ग लोग किसी का गाल्पी काड़ते भर दिपक किसी को भी बोलता नहीं है बस इसी तरह कई लोग पाप करते हैं कई लोग पुने परमात्मा किवल देख रहा है समयान उकुल जो देना दे देखा है आग में अंगली देखो तो जलना पड़ेगा ओपर शेकर को तो ठांग हाट टूटेगी भगवान कहते हैं हो मैं सब देख रहा हूं पर मौन है यदि भगवान दुनिया के अंदर इसलिए महान है क्योंकि ओ मौन है यदि भूलता ना तो इसकी वी विचारी की गती हो जाते हैं मौन है है और रहना ही इसकता है हम इतने मेंदें सबकी ओश्यां लग ओछे मौन एक ब्रह्मांध में करोडौ अर वो लोगों की इन इसकी पूर! मौन रहता हो ब्रह्म बनताई क्या होता है क्या मौन रहना सीको तोड़ा मौन गंदरSP फिस कि एक आदमी बुले बुराशी मोर में तो रोजाएफ गंदामोनौ, सोन अठ गंदा से प्लिडवाला मोन नही बाई मोन पुराइब जागतेवे जरुरी कामो तम मोन दो बाईया सोचा दोबारे में गना कोनी रजुना रह जाओ जाओगा दो गंदा कि दोगंड़ा रहने जाएंगी वो तो और भरलेंगे आते ही और बंभूटेगा किसी कि यह गुगु गुगु बहुत वॉलते हैं ऐसे लिए सदाप्पाउं में पहने जाते हैं और बिद्धा मौन रहते यसलिए मात्य पर चढ जड जाते हैं अब आप मौन की कीमत समझ लिजिए और बोलने वालों की कीमत समझ लिजिए बोलने वालों की कीमत कहां है और मौन की कीमत अब तो सद्यम परंधे महीं तो ये भगवान के हमारे चोईश वतार हैं कितने वतार हैं पहले शुरुवात में भागत में उनको गिन लेते हैं इसके बाद उनकी लिलाएं कहिए जग्रिहे पौरुशं रूपं भगवान महदा दिवी ही संभोतं जोड जगले माद उलोक स्रेशे एक्ष्या आप कुण सक्रन सुन रहे हैं स्रीमद थावद एक स्रीमद भगवद गीता जो महावारत में अर्जुन को सुनाई थी हैं और ये क्रिष्नलिळा इसका नमें स्रीमद थावद थावद क्या हैए का निगम कल्पतरोर गलितंपलं सुख मुखा दंविता रवसंयुतं थी बात भागवतं रसमालयं नीगाम कल्पतरोर गलितं फलं दूसरा स्वोप पढ़िये नीगाम कल्पतरोर गलितं फलं शुक मुखादं वितत्रव सैयोतं इभत भागमतं रसं मालयं मुहुरो हो रसिका भुवी भाव का मुहुरो हो रसिका भुवी भाव का स्रीमद भागवत क्या है नीगाम कल्प चारों वेदों का पुरानों का ठारों का एक जगन रसिकठा किया गया और उस रस का नाम है स्रीमद और सुदेव जी ने इस फल को घाया इसले और मिटा हो गया और सुकमगाट रविदम रवशं युदम किसी भल का च्छिलका गाया जाता है जैसे खजूर का चलका जाता गुटि पेंगी जाती है और कुई के अंदर गुटिक हाया जाते चीका फेंगा जादे जहां लेकिन भागव तो जिसमें ने छिलका है ले बंस ही रहसे इसले पीवाद पीवात प्योगोगे कब तक पिये का मालयं जब तक भगवान में तुम लेने हो जाते तब तक पीओ σ AWS एकचा बहरोजी मैं तो यरति यृजयरा आपन कर लिया प्रडूस् का ओध्याय बन कर लिया सम्मार का ओध्यापन कर लिया और पुरुरिमा घर आपन कर सभुद्यापन करेंगगां ते वीवदा आलायम जब तक तुमारा ले ने हुजाना तर तक आप इसको पीचिएए पीचिए मालयम मालयम ओधर इड़ नlast दे कुझ क कु है जब the krishni krishprendh गाते कुष्ण में खोने जाएं का जब तक krishna krishna गाते गाते कृष्ण में खो नहीं जाया माल है हम तब तक गाते है अब आपको बरिश की एक कथा सोना थे शलोक के ओपर बढ़िया कि स्री राधा रानी की मां स्री किर्थी जी ने एक दिल लाली से का लाली राधा कामिया कहा एक कामकर आज मेरे को बड़ो काम है गयो तो ठाकु जी के लिए बढ़िया सा मक्षन भिलो ले तो हंडिया रग दई और राधा जी को विठा दी पासमी की दाल्यों बेटी और देए अब राधा रानी बिलोने के लिए बेटी दोमन में आया श्याम को खिलाओंग आज मैं काऊंगी कि मैंने खुद भीलाया है मैं खुद अपने हाथ से खिलाओंगी कृष्ण को शी राधा जी इतनी तनमय हो गई एक गंडा भी लोती रही है और एक गंडावाद में माई लाली अभी तक मक्षन ही निकले के ते रो मा ने आगर के दिखा रहे लाली तु तो दई डालना ही भूल गई आज गंडा से आज गंडा से रगड रही है कहां थी तू श्री राधा तो भाग गई वहां से कहां थी बताओ तो जिराद चैना बहरे sniffि इसी तर व् sy sekarang कृष्ण गाते गाते खो जाओ pleas तब तक पीना भागत को क्रिश्न रिष्णे गाते जब तक खोनी जाओ जब तक हो जाओं, तब तक भागत भी थी ना तुम लोग हो गाज़ा कब तक पिवत्वाग वतं ए वर श्र मा लह threats amal, ala ययम जबताँ गोविंद में हमारे कृष्ण में कम नहीं है एक दिन कनया ने काई माई को नीचे बढ़ा दे के लिगरा जाई नीचे बढ़ा दे जा आप पास बेठे लोग जगाते लिए बेठ जाए सुवयों है खुरी लाज आपक अज बेठी बेठेट बेठी पर शेबर पर हो जाए एक दिन कनया ने का आज दुद हम निकालेंगे वहारो ने का लाला कहाँ हां आदूद हम निकालेंगे निकालने लगे तो रादा जी की याद आगे श्री राधाजी उस दिन दूद रिकाल दी तू पास में खड़ी थी बशड़ा पकड़के और मैंने शिन की थी छोड़ दे बशड़ा चार वे दुदू ही चले सांवरा नैनन सैन करी छब्र छोड़ अध़र जो इतनी आद आगे दूद निकालने बेठे तो गॉले हंसने लगे लाला कहा कर रहूं गईया को दूद निकाल रहूं अच्छा लाला हो गौरे और हंसे अरे कनया ने का क्या रिए पर भगवान तू ले थे तो तो ग्वालों ने का विया जरा देख गया के नीचे बेठेग बेल के नीचे बेठेगे तो इसे स्थर्माय के भागे रे मैं तो राधा रानी में खुवे और भीया यहां को का बोलो जाए ब्रिया लेह नो पीवत भागवतं रसो कुष्ण कुष्ण का इस जर्टा कुष्ण नहीं बन जाओ राधा राधा गाते जब तक राधा में नहीं सुमाजाओ तब तक नीच पीवत भागवतं कि तुन है अर्शमालयम मौहु रहो रसिका बार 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 पीओ महरा जी विजलि साल अ शुनी ति महारा कराई थी आज भी सुना नारे पी बाता पी बाता रोटी रोजखाओ पानी रोज पीओ, स्वांस रोजदेओ तो ठागुजी की तब तक पीना, जब तक तुम उनसे लेने हो जाए, ऐसी क्या ये भागवत का निगम कल पातारूर गलितम फालम, निगम कहते हैं बेदों के, कि श्रीमद भागवत वास्तव में देखी जाए तो एक मिठाई की दुकान है, जैसे मिठाई की ओपर लिखादा है, कृष्ण भंडार, राम भंडार, ओभंड माद ओभंडार, ऐसे ही इस दुकान पर लिखा है, श्री कृष्ण भीतर्वन भंडार, क्या है, श्री कृष्ण किसी को मा के व्यारी चाहिए, श्री नाजी चाहिए, तो स्री कृष्ण भीतर्वन भंडार है, यहीं से मिलेगा ठोगव, अच्छा भीया, मोल क्या लगेगा, का सिवरी कित्रे, चार मिठे भोर हो, सुधामा के से चार आसुगो, या अखिर, कोई कर्मा भा लेकिन ये कमाल है भागवकात का इस मिठाए की दुकान में बासि माल नहीं मिलता है, क्या नहीं, रोज ताजा माल मिलता है, बासी नहीं मिलता है है जो महात्मा कदा करेंगा ना अपनी ज़ैसी करेगा यानी शे सुन तो ज्यान की करेंगा ब्रेमी से । अन्ट की करेंगा हो योगी जा को तो ओँगी गी वही यह चीनी वही ए है पड़ जन السल्वा बनोग जस तरह का बनेगा गार की बनेगा वताव छ जो मसाला वही है और अंबी वही है लेकन चाड़ लॉफ्य जनी सब्व Halo 2 छिन सब्विस काशार बनेगा तो बनाने का तरीका है अपना अपना है महाराज वह बढ़ी अच्छी कटाकर दे ये खराब करते यह ऐसा कुछ नहीं होता है वास्ता में क्या होता है कि कोई गुलाब है कोई चंपा यह कोई मोग्रा है सब की अपनी-अपनी खुषू है जो पसंदाए ले लो ना इसमें क्या बात है आपको किसी उगलाब पसंद किसी को चंबा पसंद तो भागवत की कहने वालों की अपनी खुषू है अपनी अदागी है खल्वा बनाने की है रोज ताजा माल मिलता है कि एक दामने वहले सुनिदी ना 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 डिने दिने नवं नवं नमान शाम संदरा थागुर्जी पुराने होते लिए है सब चीज पुरानी हो है और आद्मी असोग भी नईचीज पहने एक गाना सोग जा तो यह न तोड़का दूसरों पना दे यह गया दूसरा वो नया नया चक्कर में रोज नही साड़ी, रोज नही गहने, रोज कपड़े नही चाहे, आदमी का सभाव है, रोज नही और एक दिन चन्या नही बेंदे बेंदे एक दम खाली हो जाता है, यह भगवान, सब कुछ लगा दिया है, चलो हम इस ऐसे व्यक्ति से प्रेम कर ले है, वो गोन है, धागुर जी शेनाद बगवान की, स्रीनात जी चेल सुहावना जी, स्रीनात जी चेल सुहावना जी, सकी पहला दर्सन मंगला का किया, बालो सुंदर रूप दी खावता जी, स्रीनात जी चेल सुहावना जी, आठ दर्सनों है आठों रोजन है, और आठों ज्हां की अलग अलग होती है, भवाना जी, सकी दूसरा दर्शन बाल भोग का कर्या, सकी दूसरा दर्शन बाल भोग का कर्या, लालो माखन मिशरी आरोगता, लालो माखन मिशरी आरोगता, अभी ना द्वारा जाए, सुबै से देखकर पुरे दर्शन करना, बाल भोग में ठागुची बालक लगेंगा, देखेंगा, अभी मखन खा रहें, तीसरा दर्शन ग्वाल भाल का कर्या, लालो ग्वाल निसंग में राज, पांच माँ दर्शन राज भोग का क्या, पांच माँ दर्शन राज भोग का कर्या, लालो चपन भोग आरोग ता, इनके घर में श्रिना जी बालक लगेंगा, आडों याम पुझाव दे, और आठों याम मुर्थी अलग लग तरसे लगेंगा, छटा दर्शन गवुचा रण कर्या, साथवा दर्शन संध्या आरती कर्या, सखी आठवा दर्शन सेनारती कर्या, लालो चपन भोग ता, इनके घर मेंगा, आठों याम पुझाव दर्शन राण कर्या, नए है त्याक पुराणे नहीं होते दिने दीने, नवण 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 नमाँ शाम, सुन्दरन दिने श्री पुरानी चीजिए आपको पसंद नहीं नहीं अपराणा कपड़ा पसंद नही नहीं लाओरोच नहीं अटेरा प्रेम् कर लेते हैं लागत नयो नयो सखीरी लागत नयो नयो, लागत नयो, नयो, शकीरी, लागत नयो, नयो आगर जी कभी पुराने नहीं लगते सब चीज पुरानी हो पर बगवान रोज नहीं अरी शकीरी नंद के लाला को जब देखू नहीं विला है मोपो सूरज पुराना है क्या, सूरज पुराना सोच करके क्या चिडिया चेहगना मन कर देती है, कोईले कुगना मन कर देती है कि कमल खिलना मन कर देती है, बोलो, सूरज रोज, रोज नहीं है चले तो आते ही चडिया स्वागत चच्छा हाट करते हैं कोवे चडिया पोई रोज नहीं आए सूरज पुराना सोच के चडिया बंद हो जाते गया कमल खिलना बंद हो जाते गया मुर्खों का कलेंडर में साल बजस्ति है आज अंग्रेजों का नहीं साल आज बंगालियों का नहीं साल आज विजरातियों का नहीं साल आज हिंदों का नहीं साल यहां तो रोज ही नहीं साल है पर सिखने की बात यह है आप खुर्शी पर बेट सेलते हैं खुर्शी पर बेटना चाहिए बेटने खुर्शी लगने अलागत नयो नयो सखी श्याँ लागत नयो नयो हर साल पत्ते नयो हो जाते हैं बेटनों के नदियों का पाणी नहीं होता है फूल नहीं होते हैं पर यह आद्वी बेकार कहें का जब देखो वही पुरानी गिश्री बात उनकी आँसे चाहर सगुल्ला आये थे अपने छोड़ेव्या में चाहर ही देना है यह भगवान उनकी आँसे एक साड़ी आये तो अपने को एक ही देनी है उसके व्या के अंदर यह आया था वोई सड़ी गली पुरानी बात है अरे साल नहीं हो यह तो कम से कम तुम भी तो नहीं हो जाओ जगन्नाब जो हुआ छोड़ो क्योंकि मूरख व्यक्ति वीधी बातों में अपना समय व्यतित करता है ग्यानी सदा वर्तमान में जीता है किसमें और पचास साल का होने के बाद आद्मी को वर्तमान में जीना चाहिए बच जो हो रहा है यह हुआ था गया दो चार घंटा पर बाद यह होगा बच्चा सदा किस में जीता है वारतमान में जीता है अब याज हो या अपने वो क्या लेना तुझ सवता है लेकिन जमान किस में जीता है जमान भविष्य में जीता है हमें देखना है हम देखेंगे गार खाने लगाने है ये करना है वो करना कथा से जाते ये करेंगे वो करें है कि जमान सदा बूडा की दर जीदा जरा बताद कि बूड़ा करें बेड़ जओ मारह जमाना में एक कि रुप्या मत्तो सबजी आती रे बगवाण कथवार स्पजी कृटा तारी अतो सोनो आतो आतो यो आतो एक सो रुप्याम है बुड़ लांगने बेड़ जो आपको भी समय करा मारो भी समय करा बुड़ा अद्वी किस भी जीते बताओ जरा भूत भूत क्योंकि उसको भूत बनना है न जाब बेड़ो तभी वो ही बादे भगवान वो बच्चों का भविष्य खा जाता है पर ग्यानी जो बुड़े होते हैं वो बच्चों का भविष्य नहीं खाते हैं वरतमान में नहीं खाते हैं बुढ़े भरतमान में जीते हैं, हमें ये करना, ये करना, भुण ओओ छोड़ दो, इजाम मिला दे रहने अबी, बच्चा जीता है, वरतमान में, बुढ़ा जीता है, भूत कर, और जमान जीता है, तो वस ऐसे हम लोगो जीना चाहिए प्रेमियों बहुत जुरूरी यह लिख ले ना जूट करके गठाजे ने तो पेंट डायरी लेकर बिट्या करो बहुत काम आओ यह बात था प्रेमियों जीवन के अंदर अधर कावाज बदल गया भी या बोले वरंदा बने विहारिला लेकिंगे बीती वी बातों की यादे ही यादे हैं बीती बातों की कल के लिए वादे ही वादे और आज के लिए इरादे इरादे यह करेंगे उड़ते यह खाएंगे यह खाएंगे यह खाएंगे आदाड़ खावां की कड़ी खावां पिजड़ी खाऊं कि लबसी खाऊं बासी सी चक्र में लेगा तो बीती बातें यादें देती हैं भश्य और देगो भूतकाल मनुष्य को शोक देता है क्या देता है अज जितनी बीती बातें याद करोगे आपको शोक होगा उस दिन ये कर लेते, उस दिन ये कर लेते, उस दिन ये कह लेते, तो जमीन अपनी हो जाती, क्यों बटवारे भी ये मांग ली, ये दे दी, वो ले ली, उस दिन मकान रख लेते, तो आज करोड का हो जाता, भूत काल क्या देता बताओ, शोक, वरतमान क्या देता है, मोह, अर भागवत का कहना तुम एक बात मान लो जो हुआ अच्छा हुआ जो हो रहा अच्छा हो रहा है और जो होगा बस फिर तो मोजी हो गई बस थागुर जी जो करें और जो करेंगो मोजी मोजी हो गई तर इसमें जीना सीख लो तो फिजू लांसू वेहना बंद हो जाएंगे वर्तमान बहुत सुंदर है हमारा वर्तमान ही हमारे को बताएगा तुम भव्ष्च में क्या बनने वाले हो वर्तमान ही बताता है उनुट आख laud तो भीती बात हैं शोक ही शोक और जिखो बुड़े सदा भूतकाल में जीते हैं और जिनके मैं देखता हूं जीवन में, जिनको भूत लग गया ना भीचारों, यह बड़ी दुरुदसा है, इसके पीछे भूत लग गया ना, जैसे भूत पूर प्रदान मंत्री, भूत पूर राजपती, भूत पूर नेता, भूत पूर अभीनेता, क्या दुरुदसा भीच दसा कभी देखना जा करके जिनके पिछे, यह हीरो हीरोनी की बंबी में तो जाते हैं, सोच से ज्यादा कता हुई, उनकी दसा देखना घुरसी नहीं निकल पाते हैं, क्या लग गया, आप लगाना चाहोगे, ना, ना, ओ, एक राजा है, राजपाड तो चले गा, एक राजा ह जोद्पूर के राजा, उनसे मिलो विचार कहीं निकल नहीं सकते हैं, जानी सकते हैं, घुम नहीं सकते हैं, क्या लगा हुआ पीजे, भूत्पूर वह बहुत ही खोटी चीज़ा है, इसलिए बच्चा जीता है, वर्तमान में, बुडा जीता है, भूत्काल में और जवान जीता है, भविश्यन, तो आओ, तीनों को सुधारनी की चीज है, इसको और साफ कर लो, हमारे कल्यान के संपादक, गुएंका जी, उनका नियम दा किसी को भी भूजन कराके ही भूजन करते थे, जेद्याल जी, गुएंका, दर्वाजे पे खड़े रहते थे, भई, कोई आए, सादू भूजन कराएं, तो फिर भूजन करें, नियम दा में, एक दिन एक सादू आया, उन्होंने का महराजी, भूजन कर लीजिए, पर उन्होंने चड़ से का सेड़ जी, आज तो आप दे रहे हो कि कल, जेद्याल जी जिसने कल दिया, वाज दे रहा है, और जो कल दे रहा है, ले लो गृयस्त में रहकर इतना बड़ी आसादू, क्या कह रहा है, अब अपनी इतनी चिंता भिगर में कर रहे हैं सहाथ, जो काल दिया वो, जो आज दिया वो, भूत भुश्य वरतमान से ठीक होगे, ऐसी जिना स हैै मेरे को महारत का एक प्रश्रण बहुत ते है अरजुन सो रहा हैं अरजुन और स्रीक क्रिश्ण पास में बिठे रो रहे हैं कि क्या द्रिश्य है अरजू बाजुन प्रणत कि आए कल । पहुंच पंड में भुन अजिसे मरना वो तो सो रहा है और जिसे नहीं मरना वो अबताई आधी रात्री में भगवान ने हिलाया अर्जुन खड़ाओ तेरे को बताया कल विस्म ने प्रण किया पांचों पंड़ों को मार दूँगा उटो तुम्हें मरना है उट अरे सोच विजार कर दोड़ा अर्जुन ने अंगड़ाई ली और खरबड़ बदलते हुए सो गया जब आप जग रहे तो मुझे क्यों जगा रहे हो सोने दीजिए ना इससे बड़िया कोई कता नहीं हो सकती महाँ भारत की साहब जब आप जग रहे तो जगने किया क्या और निर्वय जीवन ना मृत्यों का भय ना आज का भय ना कल का भय ना परसों का डर निदार अर्जुन सो रहा है और गविंद बेठे बेठे तो जब आप यह चिंता करोगे तो भगवान बोले कर रहे करने दो ने उनको लेकिन जब आप ठागुर्जी की चिंतर में लग जाओगे तो फिर भगवान को चिंता हो जाती है जब बड़िया दृश्य है जीवन में इस बात को आप में रखिएगा अर्जुन कुर्ष्ण मरने वाले को चिंता नहीं है और अमर को चिंता पर दिए मिगमकल पतरोर गलितं फलं सुगमगादम रिगत्रव सेयतं पिवता वहागवतं रसमालयम जब तक तुमारा भजन प्रभू के श्रीनाद जी के जुगनात के चर्णों में तुम्हें लैनी कर दे पिवता पियो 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 सारे भैसे छुटने की एकी किया करते हो तुम दिन रात बेवात की चिंता किया करते हो तुम दिन रात बेवात की चिंता मेरे गोविंद को रहती है तेरे हर बात की चिंता करते हो तुम दिन रात बेवात की चिंता तुम चिन्ता करोगे तो कभी भी समंद्रों का पार नहीं पाओगे पर तुम चिन्ता करने छोड़ दोगे जिने समंद्रों से ठकराने की आदत है उन्हें तूफान वी रास्ता देते हैं साहाँ चिन्ताओं से ठकराना जिनको आता है जब तक तुम चिंदा करोगे, तुभी रहोगे, लेकिन जहां ठागुर्जी पर जोड़ दोगे, आनन्द कर लोगे, साब भुगार उदर जाएगा मेरवयो के स्रिनाजी का ध्यान की है, जडापनिंग, क्या होता है, सडावा कादा पड़ा रहे न, किचड़, बहुत कुद हुआ थे, इस खोपड़ी में कितने बर्चों के जनम जनम के, सडावा किचड़ पड़ा हुआ है, अजन नहीं करने के साम लोग को, माला फेरती मुन कहीं रहता है, चित कहीं रहता है, बुर्तिया ठीक नहीं होता है, इस शडावाद भड़े कीचड़ को जो निकाल दे उसी का नम स्रीमत भागवत है, तो तुमारे जीवन में उस कीचड़ से कुष्ण रुपी कहुल पैद तुमारी आखों में कदा सुनते समय मांसुरी वजाते हुए गुबिंदर रहने से, आख खुली हो, इश्वर का दिहांग हो, इसी का नम भागवत है, आख बंद करके नहीं हो, पीवात भागवतम अगनी वस्तुत एक है, पर अनेक लकडियों में अनेक दिखाई देती है, वैसी भगवान सब के अंदर एक है, पर अनेक दिखाई देता है भागवानी सुक्ष महूत अनमात्रा है, वही इंद्रियां, वही अन्तकरण है, वही विकार भाओं के द्वारा नाना प्रकार की उनियों का निर्मान करते हैं वही दीला करने के लिए गुरूप धारन करते हैं पहला अवतार भगवान का है सनक, सनंदन, शनातन और सनतकुमार ब्रह्मा ने कास्ति बनावे इनों ने तप किया, वोले शनतकुमार भगवान की जय, शनतकुमार जुदियम शौकरम भभू, दूसर अवतार शुकर अवतार, जिनों ने पूरी ब्रह्मा इस प्रत्थी को दांडों पर उठा करके हिरन्याक्ष का बत किया जाकर श्रीमन नारायन, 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 जोदा बोलिये बद्रिनाथ भगवान, भगवान दोड़ा समय देर, अकल ठीक रखे, तो बद्रिनाथ ची की आतरा जरूर करना, पुनुष्य के साथ में बहुत बड़ी खराबी है, जब सरीं ठीक रहता तो पर शड़ सकते हो तो अभी कोई जाने का है क्या थीरतों में और उड़ाबा में जब बुद्धी ठीक होती है तो सरी जवाब दे देता है एक सीडी पर चड़ने के लिए चार बार सोचना पड़ता है चड़ों की नी चड़ों एक स्री थीजु आप गणी य simplemente के लुटृामि में बुद्धी ठीक हो तो जब दोनों ठीक रहे तब भजन करो फूत conten न्र नार्न भगवान बत्रि नाहत में तब करे पांच मावतार और तीरत भाद बार बार गंगा शागर त्रय पांचवा उतागा परुगा चाट आदतात्रे बगन करके भगवान ने चोश गुरू का यांद आलवत करके लिए चोश गुरू बनाये था गुर्जे नहीं अदतात्रे बगवान शाट्मा यज्यन आराण भगवान पहले देवताओं को भोजन नहीं मिलता था रोटी खाने को नहीं मिलती थी, हर्मान जी भूखे, सुर्य भूखा, चंदर भूखा, तो क्या करे तब भगवान ने देवताओं को भूजन गराने के लिए यहक्य का रूप धरन किया, आप अगनी जला करके जिस देवता के नाम से दोगे, उसको भूजन मिलेगा, भगवा उनको तीन जगे भूजन कराना चेहाै, णिदेवता यह यह तो अगनी के मूँझे कहाँए स्वाख, यह भी गाय के मूझे का listen, गाय को खिला तो ते दीस कोटी देवताओं पहुजन पहुंचगए औे देवताओं को भूजन पहुच गा पूचगए, देवता बाता गाय के मुख से खाते हैं तीसरा देवता ब्रह्मन मुख से खाते हैं किसे आप आए हो जगनाजी ब्रह्मन भोजन कराओ जगनात को पहुंचाए हाँ ब्रह्मन मुख से पिश्रे शाद्ध हो कोई शुंदर करम हो तो आप ब्रह्मन को भोजन कराओ क्योंकि इश्वर तीन मु जहां भी है इन तीन के दौरा आज पूरे विस्व में हमें तो सुझदार दे यग्जी है ही होता है फरमारी तो बहुत ही आत्राइप हुए जीवन बार तो देखे पूरी दुनिया में यग्य होता है यग्या कर्म शमुद भाबा यग्या बहुत जरूरी है यग्या नारण कई बार बच्चे कहते हैं मा क्यों बगवान के आगे भोजन लगाती है बगवान तो खाते नहीं तो बच्चों को बिठा कि हमन में उठाना चाहिए यह अब डाल रही है बता कहां जा रहा है कितना वंद डालना यह बता तो तुमना समझना चाहिए यग्या परमात्मा का रूप है यग्या में डाला हुआ अगनी में डाला हुआ इश्वर को प्राप्ट होता है यज्या भावति पर जन्यों गीता कहती किसी के गर में धन की दूलत की पैसे की बरसांत हो रही है तो जर अगनी प्रमात्मा का रूप है एक लड़का आथ दीपक जलावा लेकर गे जा रहा था दीवा जलावा लेकर जा रहा था तो स्वामने एक एहंकारी सन्यासी मिल गया और एहंकारी सादुने का भालक किदर अबता इस दीवे में जोद कहां से आई अग कि दीपक में जोद कहां से यह वो भी चाहां परेशब ता कि महाराँग जी मेरे को तो पता निए का इत्ता मूर कह कि आज तक तेरेको फथद्म पतानी अवरे औरे बीपक ले जाराइग में जोद कहां भुए कि जटके को अगकल आगि उसने फूग मारी और दीवा बिजा यह बता गई कहां पहले यह बता की अब हो सादू परेशान हो गया भगवान क्या करें अब गई कह बोलो ए इस लडगे ने लिए ने का मैं बता हूं क्या बता यहां बता सकता हूं का क्या का जहां सी आईर गई बस यही जिन्दगी का सत्य है मनुष्य जहां से आता है वहीं यह अगनी है अगनी सात्वा अवतार यह अग्य भगवान का है कि श्रीमत बागवत के प्रत्मशकंद की तीस्त्री इद्याय में पढ़ियेगा चुई सवतार बागवत के अंदर गिंती के अनुशार 22 दिये है भगवान के जोई शवतार तो प्रीजनों बहुत अची बात है भगवान के यह सात्वा अवतार यज्यनारान भगवान निकी जै और आठ्वा अवतार है जैन दर्म के प्रदं तिर्धंकर भगवान आदि नाथ वोली रिषपदे व भगवान रिषबडे जितने दुनिया में धर्म चले सब के प्रवरक तक सब सनातन धर्म के थे वजिनों ने जैन सज्ञति को बहुत मुचा किया अहिं श्याभर्मा धर्म को बहुत मुचाई थी हमारी इस भारत में सब संस्कृतिया जीती है साफ जेन भी है, हिंदु भी है वैश्ण भी है, श्रीव भी है शाक्त भी देवी को मानने वाली भी है भारत को सच कहो तो वेदांती कहीं भी दुनिया में कोई धर्म नहीं चलता कोई तयार नहीं है धर्म को रखने के लिए भारत कारीद है बहुत बड़ा है हमारे गुरुजी श्री करपात्री जी महाराज से किसी ने का निंदक लोग आपके भारती धर्म की इतनी निंदा करते हैं और आप सनातन समाझ के गुरु हैं करपात्री महाराज है हम बुलते क्यों नहीं है गिरुद क्यों नहीं करते करपात्री जी ने का बुड़ा दादा जब वेठता है तो पोता पोती आके कोई बाल खींचता है कोई नाग पकड़ता है कोई कान पकड़ता है तो दादा खुस होता है कि नारा जूता है इस जितने धर्म है, सब हमारे से पैदा हुए भिया, अब क्या नाग पगान पकड़ने वाना को परेंगा, आखरी में दुनिया में बचेगा तो एक ही, अब देखो हर साल नए महसब है, जो गुरु पैदा होता है, आजकल तो ऐसे ऐसे निगुरे गुरु पैदा हो गए, किरतन करो, लोग फंस जाते हैं ऐसे गुरु और चक्र में, भारत देश में इश्वरवाद, बहुत साफ सुतरा है, कोई भी मनुष्य इश्वर नहीं हो सकता है, हाँ, भजन किरतन करे, तो भक्त हो सकता है, भक्त हो सकता है, इश्वर तो, जिज में काम है, क्रोध है, पाल को कहते हम इश्वन है, सभेद होना तो नहीं दोग सकता है, इश्वन कहा है, इश्वन कहा है, चलिए, आठ्वा अतार शब्देव भगवान का नवा पृथु माराज का, राजा पृथु, जिनों ने धर्दी के पहले राजा बने, और धर्दी से सोना, चांदी, हीरे, म जो निकालना था, सब निकाले धर्दी से, पृथु सी धर्दी का नाम पड़ा पृथु, पृथु, दस्मा अवतार मस्यनारायन भगवान की, यहो, भगवान ने मजले का रूप धरन किया, रिष्यों की, वहन किया, मश्यर रूप के अंदर परमात्मा करके, जगत का भला करते हैं, जग calls की नहुका का परान करते हैं, तॉसर थपा घ्टार, यहरु मा फथर, कच्छवां की अव nhân का भगवान के समया है, हम मचली में भी भगवान और कच्वे में भी, मतलब हिंदू शुन्स्कृती कैती है," मचली को भी मततर, सभ घ्चारी को और कच्वे को भी मत मारों क्योंकि यह भगवान कच्छवा भी बना है भगवान पावित्ध हमार हैं पूरी का ए समुद्र का का इलाका था 20-30 साल तेले उन लोग आते हैं अब देखें क्या गंदा कर रखा लोगोने खाती कर के मस्यादो शर्व मांश भक मनु अराज कहते हैं जिने मस्य खाया मतलव उसने गंदा से गंदे के सब कुछ खा गया हो क्योंकि गंदे से गंदे कीड़े काती है मची पानी की कै किड़े काती है कर थे क्चिवें में भगमान तेरम आवतार बोलिय धनवनतरी भगवाना भेट के आचारी बने हर दवाई हरोग ठीक या जासता है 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 जन्वनतरी का बना और चोदम आवतार मोहिनि भगवाने आ की है मुषनी मन करके बहँआ ने देवताओं कामरित मिलाया पंद्रों में भामन भगवान कीजे 16 आवतार परुशना že जो कीजे फुने अवतार में वेदभ याश भगवान कीजे तो लो इंठा अठार पुरंड लिखे अठारवे अवतार में राजा राम चंद्र भाग्माने कीजे गुनीस्म आवतार गुलिवलदेव भाग्माने कीजे दाऊ दयाले कीजे पु subscriptions 따me राउत दयाल का अवतार है ये उनिस्म का अवतार है और वीश्म सम्म कृष्ण का नहीं आला कि इसमाया इकीसमा अवतार भगवान बुद्ध का होगा जब हागवत कई गई तब अभी हड़ाई अजारवर्स पहले हो चुका है बुद्ध का यही वो कलिंगा अंग देश है महाराज जहां पर असोग सम्राथ ने कितने खुन की नदियां भावी थे तो बुद्धम शरण बह्त एक सम्राइथ ने कि एसा आगया था बुद्ध ने ऐसा कर दिया था अलांकि शंकराचारिय ने बुद्ध धरन का फिर ल्गाया है हैни क्योंकि उद्ध ने एक नियम चला दिया कोई वाद नी करें आई कोई बिवानी करेगा हम उस देश के रहने वाले हैं घर गरिष्टी में रहकर इस्वर पाया जाता है गरिष्टा अश्रम खत्म हो जाएगा तो सन्यासी कहां से पैदा होगा कहां से ब्रमचारी पैदा होगा यवल सन्यास लो सन्यास लो ग्रिष्टी से ही तो सादू है, संत है, मात्मा है, पंडित है, ज्यानी है, राम है, हनुमान है जब इंसा बढ़ जाती है, चारों तरफ खून बढ़ जाता है, तो बुद्ध चाहिए, दस आवतार में बुद्ध है ये भागवान का जो अवतार होगा प्रेमी जनो बुद्ध का एकिस्वा अवतार, बाइस्वा अवतार, इसी उडिसान, शंबल पुर्गाओं में, विष्णु यस ब्रामन के घर में, जब कल्युक का चोधा चरनाएगा, कौंसा चरनाएगा? अभी कल्युक का सुभारंब हाओं में पांच हजार। कुछ बरस भीते हैं कल्युक को बस कितने हैं? कल्युक के उमर का चार हजार, 4 द Italoester होतार नग ऑफ पहला चरने, इसलिए अधर पंडिजी के दे कल्यूगे कल्युक कि लिजुक के अखनेगा झवह पर्सलिए को पंडी जी रोज कहते है अश्टाविन सथी तमें कलियों के अठाइस्वां कल जुगाया है वारे रिश्यों ने जोड़ दिया तेरे मर्जियों कर ले सूरज इतना दूर है इतना बड़ा है जमंगल इतना बड़ा ये ग्रह ये लाल माटी वां की ब्रेस्पती पिला इतना ग्रह उपर ग्रह इतनी लाग योजन का विस्तरिन है रिश्यों ने मुनियों ने सब नाप के रख दिया विग्यानी नाप ते रहो जिंदगे में तुलसिदास ने एक पंक्ती में कह दिया यूग सैस्तर योजन पर तेरे को नापना नाप ले पूरी धर्दी को नाप दिय या रिश्यों ने मंगल बुद्ध व्रिश्पत सुक्र सब को रिश्यों ने बहुत बढ़िया से नाप छोड़ा मेरे प्रेमी जनों भगवान बुद्ध कल युका जब आगवन होगा तो कल की भगवान का वतार होगा घोड़े पर वेट कराएंगे दुष्टों का बद कर और आगवान घ्रिश्पत बुद्ध कर देंगे सब की सक्तियां कतम हो जाएगी के तेएस्वां हंस का जब ब्रह्माजी मोहित होगे तो हंस बनकर वगवान क्या नेंगे और चोईश्वा है घरीव भगमान की जए है घरीव राक्षा जिसका शिर रहता है घोड़े का है श और आखरी में भगवान ने हयगड़ीव राक्षस का बद किया हयगड़ीव राक्षस ने क्या किया था सारे वेदों को Watch Samudr में टो दिया था वेदमंत्रों को वेदमंत्र किताबों में नहीं थे Samudr की लहरों में थे तब भगवान हयगड़ीव आये और घोड़ा बनकर आये ना उन्हाने अपनी पूँच से शमद्र की लहरों से मंत्र वापिस उठाए किसे उठाए अपनी पूँच से वेद मंत्र उठाए और वेद मंत्र नहीं उठाए चारों वेद स्थापन किये उन्होंने बूल यह ग्रीव लेकिन हां घोड़े के आप अपने गाउं के अंदर सबसे पुरुला देना वाला जो वाद्य बज़ता है किसे बज़ता है कि गोड़े की पूछ के बालों को और किसी से इसा जब्द निकली नहीं ज़र दा है शरुद बजाएए ताभी बजाएए उसमें किसके बाल लगते हैं अपनी आतो प्याय अपनी आतो ऊच्चारन है आए अब लोग उच्चारन करते हैं वह पर दक्षिन बहारत में उसके उपर गान करते हैं फ्रिया आंतवा प्रिया पाति ग्व्बंड भा मह्भान प्रिया प्रिया निदे नांत्वा निदे पते कौंग अगाम हे बसो मामा आह माजानी गर्भध मात्व मजा सीगर्भध माजा सीगर्भध माज़ लोग कहते हैं दक्षुन के विद्वान अरे वाँ गाना है और हमारे इस भारत में पाठ है पाठ सहस्त्र सीरे खापुरुखा यह हमारा उत्तर भारत है जास्त्राक्षा सहस्त्र पाठ इसमें का है सब्षे सुद्ध बेद मंत्र भोडे के काल चे गाए जाते हैं अब इलेक्टे की अंत्र आगे उनकी छोड़ दिए इलेक्टे की अंत्र नचा सकते हैं पर रुला नहीं सकते हैं और हमारा हनुमोनियम हमारे तार यंत्र किस्वर से भी मिला सकते हैं इसले हो सके तो अनुमोनियम सिखना है हो सके वाइलिंग सिखना हो सके स्वरोष सिखना हो सके सितार सिखना है वो गोड़े के पुछ में कमाला देया बोलिय है ग्रीव भगवान की चोई सबधार भगवान की पर यह जो चोई सबधान है ना कि इतने चोई सबतार है इनको बताया गया अंसा अवतार पर यह चोई समें जो एक अवतार एक कृष्ण का नहीं आलाव की जै इसको भागवत जीने का पूर्ण आवतार भोलिया पूर्ण ब्रह्म भगमाने की जै स्रीकृष्ण क्या है एते चांश कलापुंश प्रिष्ण स्थो भगे वान्सवयं एते चांश कलापुंश प्रिष्ण स्थो भगे वान्सवयं इंद्रा रिभ्या कुलं लोकं क्रिष्ण श्थो भागवान जोता हैं कि क्रिष्ण स्थो भग्वान श्वयं भग्वान क्या बता जाना क्रिश्ण पूर ना बता रहें तो हमारे राम जी क्या है भाई राम जी भी अवतार ही है लेकिन कृष्ण जी जैसे एकम का चांद चांद होता ना दूद का चांद चांद है तीज का चांद भी पलपुन्रमा का चांद पूरा चांद इसले जितने अवतार हैं कोई एक कला, कोई दो कला, कोई तेरह रागो जी तेरह कला के हैं और हमारे कृष्णों सोलह कला से हैं चांद तो चांद ही है, चांद में कोई बरक नहीं है पर छोटे बड़े की बात है पर इसके अंदर कोई लड़ाई जगड़े वाली बात नहीं है किसी ने तुलसिदाजी से का आपके राम जी तो तेरे कलाके हैं हमारे कृष्ण जी सोले कलाके हैं तुलसिदाजी ने हाद जोड़के का वह या बड़ी कृपा की आज तक तो सुना था कि राम एक राजा का बेटा है पर आज ये पता चला मेरे रगुनात तेरे कला के भी है, वाँ वाँ, बड़ी कृपा की, बड़े खुज़ ये तुल जिदा जी, रागव जी में कोई कमी आगया, कोई कमी निया राम जी, अब कुछ है सो तो ही, कृष्ण पूरा है, चोर है तो, बोलो बोलो, पूरा चोर है, आज तक उस चोर को कोई चोर तो बहुत मिलेंगे सावाब को, पर कृष्ण जैसा चोर कोई धन चुरा रहा है कोई पैसा चुरा रहा है कोई क्या चुरा रहा है पर कृष्ण जो है हमारे घर में नो लाग गाए है फिर भी पता चल जाए कि प्रेम करने वाली गूपी की दो गाए है और नो लाग गायवाला अदमी, दो गायवाली के मक्कन चोर कर खा लेता है क्योंकि वो भगवान है जिनके पास समंदर जैसा दूद्धाई बरा होगा वो दो गायवाली के जाएगा क्या वो भगवान है पूरा पूरा चूर है तो ऐसी चूरी की आज तक कनिया पकड़े नहीं गए पूरा चूर मेरे प्रेमियों भगवान कैसे चूर है जरा ध्यान दो किसी गोपी को बता चल जाए कि आज कृष्ण मेरे घर में चूरी आज तेरे घर में माखन नहीं खाया तो मेरा नाम कृष्ण नहीं गोपी को बता चल जाए क्रिष्ण मागन गाने आ रहे हैं तो घुपी रोने लगती है अरे आज तो माउस की रात है क्या रात है का निया है का गली में कोई ठोकर लग गए अंदेर में तो तो घर से लेकर के जंगल तक गी के दिवे जला के आ जाती है कि आने वाले चोर के ठोकर के ऐसा चोर कहीं कि भी लोग दर्वाज बंद करते हैं हर कोपी दर्वाजा खोल के रखिए कि छोर कुरा अब आपके राम जी क्या है राम जी चिच्वत चोर है विस्व चुत चोरा आँ क्रिष्ण कैसा चोर है अगल तो पूरा चोर पापी ने के मैं पाप चुराओं, पापी हो के, भागता ने कोची तो चोर, जै जगनात, भागतों का, मैं ही चोरी छोड़ दू, तो कौन हरे दुख गोच्छु जगनात कहते हैं, मैं चोरी छोड़ दूगा, तो तुम्हारी तकली कोन चुराएगा, जीनी चोरी करे अनाओडी, मोटी करे गुरु चोर, और मन से जीनो कुछ नहीं, मां को ही कृष्न चोर, तो दिल चुरादा है, तो चोर है तो, बूरा, और उत्फाती है तो, अब ऐसा कोई उत्फाती पैदा ही नहीं हुआ, और योगी है तो, कृष्न जैसा कोई योगी नहीं हुआ, और भोगी है तो, कृष्न का सुख रानियों में नहीं था, 16,108 रानिया ती तो आनंद था, और समंदर बे डूह गई तो उसको दुख भी नहीं हुआ, क्योंकि कृष्न का सुख अपने अंदर था, रानियों और द्वारिका में नहीं था, यह तो कृष्न है, कृष्न की जारी जंगे निकाल दे दिवान से, क्रिश्न क्या है, 16,108 राजकर्या, 16,100 राजकर्या, बहुमासुर राक्षस की जेल खाने में बन, बहुमासुर को मारा, लड़कियों के माँ से, बाप से, भाईयों से कहा, रहे अपनी बेटियों को, बेहनों को ले जाओ, और वो लेख नहीं, कृष्न हम जेल खाने वालियों को भी जाओ, अपने दो एक की जगना, दू टावर हो जाओ, खाले का, तो कोई पराया रहने लग जाओ, तो घर में आपक होती है, भैवान ने का, कोई बाप नहीं ले रहा, कोई मा नहीं, कोई राजकुमार बिवा करने नहीं होगा, और लड़कियों का दोस्ता और सुन्दर थी, और वो मासुर ने जेल में, आकरी में, कृष्ण ही ऐसा है, बुद्ध की थाकत है गया, बुद्ध तो कहता है, इस्त्री को देखो तो कपड़ा डाल लो चेहरे, राम कहते हैं, मैं तो दूसरा विवानी करता है, कृष्ण ने का जब तुमें, कोई मा, कोई बाप, कोई विवा, राजकुमार करने को त कृष्ण जैसा किसी का दिल होगा, जूर राणि को सम्मान मिलेगा तुम कहुने गए, राणि की बात नहीं है, बात है अपना दिन के साथ, सोले करोड होथी तो क्या था, जगनात किस नगरी में आपको पता है, रोज जगनात जी कि यहां सवा सो मन चावल बनता है, कितना है, चार सो हो तो कुमार के घर हैं खाली, हांडी बनाने वाली, कोई भी यहां भुखा नहीं रहता है, पचास कोस में, किसी घर में विवाब हो, सगाई हो, राप भी आए तो एक दिन पुरशाद मगाना पड़े लाप, जगनात का प्रशाद, कोई भुखा रहता है, घर में जगनाजी इतना खाते हो, जगनाजी नहीं खाता हो, विष्व के अंदर, मेरा कोई भक्त भुखानी रहता है, वहीं पहुंचा के तुना हो, एक आधी घरोटी देनी मुसक आधी जगनाजी में रोज एक लाख आत्मी पोजन करते है, वह बुखान हो मुर्थिया भी अच्छी है हमारे जिंते एक आधी आधी को रोटी नहीँकिलाते है, डी meditate एच जिनाओत में बुखार जिनाट जि रोज लाखों को भुखान है, भाके भिहरी रोज लाखों को हो दादाँ का सरादा है लोग चाहरा रमी को खिलता है फुरा परिवारwwww मरे पित्रू है कम जगम भुजन तो दे दे तो जिन्दे लोग Eli काम के मह distributed जो है को पानी का जिंदे अचे के मुझेगरयज अजिन अचे मुरलाज ए using कि इसे को रूटे की निए दादा जी का शाद है सवाजा जी वाजगर में पचांस आद्मी पट्ते वह ओज दे क्या काम के सब का जीने को तो कववा भी जीता एह जाद की पूरी खूब खाता हूं जीना ही जीना है तो पेड़-फ०िवी जीते है जीना ही जीना है तो दुनिया के अंदर स्वास लेना ही जीना तो लुहार की धोगनी भी सांस लेती तो कृष्णस्तू भगवान कृष्ण जैसा हुआ नहीं जो ब्रह्म ज्यान हिमाले की गुभाओं में रिशी लोग पड़ा करते थे जो ब्रह्म बिद्या जंगल के रिशी मुनी साधना करके वन में करते थे कृष्ण ने माभारत के रण में वही ब्रह्म ज्यान सुना दिया अरचन को काई अध्यात्म विद्या जो वन की थी उसको रण में लाने वाला एगी ब्यक्विद कृष्ण चारो तरब सेना उमढ रही हो और बीच में ब्रह्म ज्यान सुनाने वाला गेवल कृष्ण गीता में साथ सो स्लोग है साथ सो स्लोगों में साथ सो समंत्रों से ज्यादा ग्यान भरा है इसलिए कृष्णम बंदे जगत गीता में नहीं है ब्रह्मांड में किसी भी गरंथ में नहीं है चाहे वो जर्मन का गरंतो, चाहे जापान का गरंतो, चाहे मेरी काका, चाहे बुद्ध, जो गीता में क्यान है, वही सब गरंतों में है, और जो गीता में ने ब्रमन्द में कहीं है, उसले कृष्णम बंदे जगत गुरू, एक पंक्ती नहीं कह पाया कोई, सब गीता की ठीका है कुर्ष्ण जो कहके गए गीता ने साथ सु समंदर भरके गए आज कोई कह सकता है गीता मैं पढ़ता हूँ या गीता मुझे याद है नाए इनका अंत नहीं है रामयन पढ़ सकते हैं भागवत पढ़ सकते हैं अब गीता गीता कहने वाले भी बहुत कम है और समझने और सुनने वाले तो बहुत ही कम है साथ समाज मुझे गीता गीता का कृष्ण निराला कृष्ण जाब अर्जुन कहता है अर्जुन कहता है मृत्यू क्या मोत कृष्ण कहते है पागल कहीं का कोई मरा है अस तक इस भारत देश में अर्जुन ने कोई मरा था ने कोई मर रहा है और ने कोई मरेगा चोला बदलना भोल यार आत्मा तो मेरा रूप है सरीर बदलते है अर्जुन आत्मा नहीं मरते कोई नहीं मरा आज तक गीता मोत को नहीं मानती वागवत मूत को नी मानती भारती ज्यान केते हैं चुला बदलना सरीर पुराना हो गया दूसरा लेलिया बाजांसी जिरना नियता जिया नमा निकन नाति लडो बनाड़ी अरजुल केता है रनांगन ज्या केता है? रनांगन जिन्दगी रांगन लडो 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 कृष्ण निका नहीं जिन्दगी रांगन है यार एक खेल का मेदान है कोई जीतता है कोई हारता है आज जो हरा कल जीतेगा कल जो हरा हो जीता हो हारेंगा अरजुन केता रोधान कृष्ण कहता है प्रहशन निवारत है दुनिया में रोना है नहीं है तो तेरा बनाया हुआ है रोना नहीं है दुनिया मैंने रोना दिया ही नहीं वेक्ति को प्रहशन सदा प्रहशन नहीं है अर्जन कहता है प्रशा विशाद कृष्ण कहता है प्रशाद कृष्ण कहता है प के लिए एक रस्ता खुला है विशाद मत कहा करो हर चीज को प्रशाद कहा करो आगे बढ़ने के लिए यदि गंगा के बीच में हिमाले के लाको चट्टानों के रोड़े नहीं आते तो गंगा कभी भी गंगा सागर नहीं पहुंच दिया भला उन चट्टानों का जिसने उन चट्टों में खिला सेज पे मुरजा गया फूल गुलाब जब कांटों में बहुता है लेकिन सेज पर ऐसे कोई आदमी आप से अनुरोदे रडेटायर मत को जाना है जिन्दनी त अब यद बस अर जाओं के बे बहुत चूल कांटों में जह शाज जोचा दो भीशा हो अब छोरा जारा समाला लागा, तो फूल, कांटों में तो खिलता है, काम होता तो, कोई रोग नहीं होगा, कोई बीमारी नहीं होगा यापको, लेकिन सेज में, फूल को तोड़ के सेज प्रगदो थोड़ी देर में, जो आदमी सोचा कि अब तो मोझ मस्ती, अब खाऊंगा मुर जा गया, तो कृष्ण क्या है, पूरा पूरा चोर है तो, पूरा और योगी है तो, और सत्यबादी है तो, कृष्ण जैसा सत्यबादी कोई पैदा नहीं होगा, कृष्ण पूरा सत्यबादी है, कि युदिष्टिर से कह दें, युदिष्टिर कह दो, अस्वत्थामा मर कया। क्योंकि जब तक तो ऐसा नहीं कहेगा, द्रोण आचारी अस्तर नहीं पटकेंगे, और अस्तर नहीं पटकेंगे तो इनको मारा नहीं जाएगा। युदिश्टिर ने का आप जूड बोलवा है मेरे से, बगवान ने का एक अजवत दावान हम का हाथी मरा चल नरो आ कुंजरो कह दे, युदिश्टिर ने का नहीं, जूड जूड होता है, मैं जीवन पर जूड नहीं बोला, मेरा रत एक बित्था उपर चलता दर्ती से, दर थामा, मर गया, युदिश्टिर ने का नहीं बोलूगा, कृष्ण ने का सुन, भरी सभा में द्रोवदी नग्रहुर की जा रही थी, और ये द्रोणाचारी उसे देख रहे थे, एक आचारी की दरकार नहीं है, ऐसे आचारी की इस देश को, एक छूड से, यदि ऐसे आचा आचारी को मारा जा सकता है, तो कृष्ण असत्य को करोडो सत्य सी भी बड़ा मानता है, बोलूगा, सत्य है कृष्ण का पर कड़वा सत्य है, इसका जीवन सत्य नहीं है, तो इसके साथ में सत्य कैसे पालन किया जा सकता है, मैं उस जूट को करोडो सत्य सी हूचा मानता हू युदेश्चिन ने कहा और दुनाचरे मारा गया जूट है गया कृष्ण परी सबाव में एक बेचचत हुई है और आचारी देख रहे है इसलिए गीता पढ़नी मुड़ी मुझे लगा गीता पढ़ते हैं तो दिमांग कभी कभी जगराता है भगवान अर्जुन से कहते है कृत करेगा तो नर्ग में जाएगा अर्जुन कहता तलवार भी मारो सामने माला गुर गुसा भी नहीं करो का यही तो बहादुरी है यार तर्मिदम नर्क शेदम द्वारम मात्मन आशना कभी कभी दस दिन हम लोगो गीता पर बोलना पड़ता है या गीता है साब सच में गीता तो गोविंद का दिदा है गीता में दिदा है अधुरता है गीता जज़ा कोई नहीं राम सुगदाजी कहते थे अर्जुन का बढ़ा सोभाग्य नहीं था कि उले एक बार गीता सुनी पर हम लोग का बड़ा सोभाग्य है रोज गीता के पांच ग्यारश लोग पढ़ते हैं जो वाणी गोविंद के मुझ से निकली आज हमारे मुझ से केतने गाना उनका गाया हुआ है यह गाना यह गीता गुविंद का गाया हुआ गीत है पढ़ो तो ऐसा सत्य करौडो सत्य से अच्छा है तो कृष्ण पूरा है चोर है तो सावकार है तो पूरा सावकार योगी है तो और नर्तक है तो नाचने वाला है तो जब भगवान ने राज स्री लाकी तो दो चार दस ने बाजे वाले एक लाग गंधर वाध्य बजाने के लिए आये थे कितरे एक लाग गंधरों का दिमाग गुम जाता है कैसे नाचा होगा इसे बाजे उपर कृष्ण जैसा नर्तक पैदा नहीं हुआ 36 लडिया 36 लडिया पहनी थी कृष्ण ने गुगुरू की पैर में रास के समय तीसरी लडिय का तीसरा गुगुरू बजता था तो तीसरा ही बजता था मजाल पांचमा बज़ जाए आँ नाचा होगा अब 36 लडिया वान दे उसका तीसरे नंबर का गुगुरू बजना है 36 होगा है कोई नर्तक पहली लडिया बजनी है तो पहली बजनी है और नाचे का वैसा है सारे नर्तक बेकार होगा रास में एक लाग अंदरों ने मात्या बजाए कृष्ण ने जब कृष्ण ने जब रास में प्रवेश किया नीधा बगा मागरे सागा मागरे है मागरे है कोई नर्तक कृष्ण कृष्ण है पूरा नर्तक कृष्ण नीधा पाकमागरे पाकमागरे सागा नीधा नीधा कि इधर उधर मत देखिए सीधे रास में देखिए जब चारों टरब से गोभी आएई एक गोभी एको कृष्णियो रीग गोभी दो कृष्णद को ज न हैं कृष्णद आएं कृष्णम्बंदे भारत रेका जगद्गुरु नहीं बड़ाय का ह। कृष्ण मंदेग पूरा नर्तक है या पूरा नर्तक है कृष्ण कृष्ण है माँ भारत में अर्जुन मार अर्जुन मार यह सेर का चोला पैड़े हुए भेड़ी है भिश्मो द्रोन अर्जुन कहता मेरे से मारा नहीं जाएगा कृष्ण ने का मरना तो आता न लड़ते मित्र लड़ते लड़ते मरा था पर भागने नहीं दूगा अर्जुन कहता है मैं आनी जाओंगा जंगल में जाएगा मुझको निम ओर्णा मेरे चाहर ने कांक्षे भीर्यम कृष्ण ने जर आयोगा इनके खुण से सनी वी रोटी कार जिए मैं जंगल जा रहा हूं कृए ने कहा कौन कहता है लड़ने के लिए मरजा लड़ते लड़ते स्वधर्मी निदनम मरना ही अच्छा मर अर्वाग नहीं दूना क्रिश्न क्रिश्न जरासंद के साथ युद्वा तो खुद भाग गये बोलिया रण छोड़ राय की जैख वहां भागना ही करोडों के प्रान ब हाथ काटने वाले को पुरुसकार मिलना चीए कि को हाथ काटने वाले को पुरुसकार मिलना चीए कि जील मिलनी चीए को डाको हाथ काटने वाले को हाथ काटने वाले को जेल होनी चीए और ड़क्टर काटे तो कि दो चार लाग रुपया और देव प्रसन का कि वहीं इसके कैंसर हो गया था हाथ काटना पड़ गया बोलो हाथ काटना पाप है कि हाथ काटना पुन्य बोलो अरे समयों की बात है भाई किसी को गोली से मारना पुन्य है कि पाप है समय की बात है जब हमारे border पर हमारे शेनी गुड़ा देते है आतंकवादियों को सोदोसों को तो सोग चक्रोर पहना है जाला वा बेटा वा क्या मारा इतनों को मारा वा वा तो मारना अच्छा है मारना पुरिष़कार है कि मारना अब ऐसे कोई गोली मारत तो तो समय की बात है हात काटना और मारना गोली मारना उस समय भागना ही अच्छा था उस दिन कड़ा होना ही अच्छा था उसने खृष्ण को समझना बहुत मुश्किल है हुआ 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 कि महावारत का युद्ध था चलो दूसरों के चाचा ताओ बेटे थे मार अर्जुन मार क्या जाता था मरवा दिया क्रिश्ण ने लेकिन अंतिम समय क्रिश्ण का दृष्ण देख नहीं पाओगे चापन क्रोड यादों को शाप लगा यादों लड़के मर गए लासों की लासे बिची पड़ी है जवानी में तो अर्जुन को गीदा सुनाई पर लासे बिची पड़ी है चाचा ताओ बेटे पोते क्रिश्ण के छत बिचत लासे गीद खा रहे हैं और उन गीदों की लासों पर बेटावा क्रिश्ण उद्धव पैरों में पड़ता है तो उद्धव को भगवान एक आद हैं में हालकन और हैं मैं भी चिता में जल जाऊंगा पर रांग कृष्ण कर्ष्ण सुख में कभी सुखी नहीं हो आख अ कभी बिची नहीं हॉआ यक्ती और गीता में कृष्ण ने कहा नाग पक्रणा योग नहीं मानता रर्जुदन ए सब्तम योग मुच्चते जो व्यक्ति सुख में सुखी नहीं होता हानी लाव जी उन मरन में जो संब रहता है उसका नाम योगी होता है यार किसको योगी मना रहे हैं तो पैसे के इसलिए मरने वाले योगी होते है पैसे पैसे के लिए मरने वालों को योगी कहते हो कोई एक बात बोल दे तो दस बात सुमनाने वाले को योगी कहते हो योग सब्द के उपर कलंक है ये लोग समत्वम योग मुच्छियते गीता सम आनिलाव जीवन मरन जस अब जस लेना देना सब समय कर्ष्ण पूरी जीवन में कृष्ण को कोई रोते नहीं दे रोए नहीं वो कभी तो राम जी को कैसे खड़ा कर दें कृष्ण की जी के ज़ए एक भाई के वान लगा तो क्यास थी कि यह चपन क्रोड लासें बिची पड़ी है और राम जी के अंदर महरा जी बेटे हुए है महरा जी आए हुए है अविध्यास तीन लाग जब करेंगे यह आम बेटकर कल बता रहे देगे आगे राम जी में कमी है न राम जी जूट नहीं बोल सकते है हमारे कर दिशन जूट है आपके राम जी जूट बोल सकते हैं क्या कभी नहीं कृष्ण जी अरे ओर छोड़ो अपनी सग्दी महा से जूट बोल लेते हैं महें भर माहन church माह चैस आसा सुना कर्यां तो गाय चराने जाता हाई चुप बरसाने रादाजी से मिलने जाता है क्रिष्णा ने का क्या उत जा है कोई बर klip का मा मौ है कि अमा बरसा गे मुझके तो पत्ते सहे हैं लो अपनी माथेजी कि या भाल लिल है इसलिए कृष्ण जैसा कि इसलिए भागवतने का कृष्ण स्थू भगमान स्वयम राप जी दूसरा भीवा नहीं कर सकते यक्यकिया तो स्वर्ण की सीता बनाई भर कृष्ण जी कोई जरण भे आए आजाओ राम राम है साब कृष्ण जैसा कृष्ण यूबार आप कृष्ण को भहिया जी पढ़ोगे ना तो रोधोगे कृष्ण की जीतनी आपद कृष्ण पर गिरी बिष्व में ब्रम हंड में किसी पर उतनी आपद जनम्ते मामा दुसमन कौन दूसमन जेल खाने में, एक नहीं, दो नहीं, छेचे भाई मार चुका था उनके, क्या हो, दसा हुई होगी, रात और रात गाउं छोड़कर के टोकरे में बेटकर के दूसरी गाउं में भागना, छटा दिन हुआ कृष्ण के जनम का, इस्तरी दुस्मन हो गई, फूतना आगई जहर पिलाने, छटा ही देगा, इस्तरी आँ दुस्मन बताईए, और तो और जिस गिर थेले गाड़ी में जो ही, वो छगड़ा दुस्मन, वो ही, चगड़ासुर गिर गया, दबा के मारो इसको, हवाएं दुस्मन, चरनावरत आया की, इसको तो उड़ा के, समद्र में प्यंच प्यंद्र में बताईए, आचकर हासुर आचकर दुस्मन, प्रशामासुर वहल दुस्मन, क्यरिए घुद्वाण, ठोड़ दुस्मन, ओर इनकी जोडो इंदुस्मन, दुवो के मारो इसको निको, मेरी बुझाब दुकार हादी, 7 बुकार साथ दिन बरसा, ब्रहमा दुस् कि यह ने दुस्मन गिन पाओं गया जल में जाये तो कालियनाग दुस्मन म्रम्मा दुस्मन इंद्र दुस्मन वरुण दुस्मन हद हो गई यारो दुस्मनों की ताधात की हद हो गई और मतुराय तो कंस दुस्मन उसके नोभाई दुस्मन और जरासंद ने सत्रे बार कृष्ण मरधावा किया कितनी सेना लेकर तेज सक्षोनी सेना लेकर आया हर बार महा बारत या राए च्छोटा जूद्ध है 18 खुणी से ना मरी थी महाबारत में 18 खुनी का मनलोग मतलू हो 9 Berg 40 लाक लोग मरी थे महाबारत कितनी बार हुआ था महाबरत का युद्ध एक बार और जरासंद शत्रय बार 30 खुणी सेनले कराया गिन सकोगे चली हो गई लड़ते जड़ते बान खाते खाते बज्दर चलाते चलाते हाथ होगे कृष्ण जैसा योधा ब्रह्मान्द में पैदा नहीं होगा योधा कृष्ण पॉंड्रक बिलवल और उसके बाद तो महाभारत वे भगवान धोनाचारी है भी समर वे इस ग्वाले को करन कहता हाथ जिंदा नहीं छोड़ो माइस ग्वाले को कितमे दुस्मन के अदाद परी पड़ी है लेकिन आप जनासे ध्यान दीजिए फिर भी धाकरशी बानसरी बजारा है फिर भी बानसरी बजारा है हाथ होगी याद आरे लालावाथ मांसुरी की तान से सीख ले ऐ जिंदगी लाख सीने में जखं हो गुन गुना ना चागि लाख सीने में जखं हो कुष्ण कुष्ण है साहा इतनी आपाता इतनी भी पता है फिर भी वह मासुर से युद्ध शिशपाल भरी सवा में गालियां दे रहा है कुष्ण की कहीं फोट आपको रोती मुए दिखाई देगी यह एतनी आबद म ciao यह अ क्रिश्ण की तरह के हैं महा पुरुष यह यह से क्यों कृम का फुल्का बनता है आप यहों का फुलका देखते हैं यहों की क्या दर्सा होती है काटा गया बोलो काटा गया पीसा क्वेले तो खेद में काटा गयों फिर पीसा गया गूथा गया काटा गया पीसा गया गूथा गया फिर भी गिये हूं से सबक लेना दुनिया भूल जाती है पेट भरना है किसी का यह सोच कर थवे पे रोटी खुशी से भूल जाती है काटा गया पीसा गया अब सवरोद्य महराज जी महरा जो आपत गरम है महराज जी जो कृष्ण को पढ़ राम को पढ़ जैराजा तेरी आपते कुछ नहीं है यार कुछ नहीं आपते दौदी को पढ़ोगे न क्या है हमारी आपते शीता को पढ़ोगे तो भूल जाओगे इसलिए महा भारत की गीता को मत भूलना और आवेन की सीता को मत भूलना जीवन में पाना है तो कृष्ण स्थो भगमां स्वयवं कर्ष्ण क्या यह पूरा चांद पूरा चांद पूरा चांद और प्रेम करने वाला कृष्ण जैसा होई पैदा हुआ यह प्रेम सब्धी खर्ष्ण से सुरू होता है प्रीत किरीत को पेंडो ही न्यारो के जाने ब्रिश्भानुनंदिनी के जाने यह काना कारो बातन प्रीत नहोत सखीरी ये अपने जिय सोच विचारो सूर श्याम ये प्रीत कठिन है सीस दिये ते वो ये निवारो कृष्ण जैसा प्रेम करने वाला कहां मिलेगा साथ जेड वैसा का महीना था कौन सा महीना था और खड़ाके की धूप पड़ रहे हैं योड़दार धूप पड़ रहे हैं और भगवान कृष्ण तीले पर खड़े हैं या तपती धूप पैर में जूते नहीं और हाथ में छत्ता नहीं ओ वो कड़ाके की धूप कि दिले पर गड़े कृष्ण वाले ने आवाज दिया रहे हो करनो आजा आजा कदम के नीचे आजा आज यह सी धूप कभी नहीं लाला गाल लाल हो गये पैर में छाले पड़ जाएंगे आजा प्रेम करने वाले सब देखते हैं गया है आज तो जूटी महबद कर दें व्याक पेला तेरे लिया चांद लादूंगा रसूरज लादूंगा या कि वाद एक निभू नहीं थोड़ा लाज़ा इन लोगों से कि साख लानो तो तू लिया ध्वच्याख लाना तू लिया है है सान कर रहे है यार अध्डों कि कृष्ण खड़े है दूब के अंगर है कि ग्वाले ने आवाज लगए ओ कन्नों पर भगवान नहीं आये ग्वाला बुला लाला इतना दूब में इस तिले पर ग्वान खड़े हैं ग्वाला दोड करके पास में क्यों पुखड़े इतनी दूब में भगवान नेका नीचे दे कि नीचे किसी ने टीले पर रिख दिया था श्रीर आधे क्या लिगा था भगवान ने का लाडली के नाम को चाहां देके खड़ाओं के दूब में आपने सनिमा में प्रेम बहुत देखा होगा अरे सनिमा नहीं जि कि कृष्णस्तू भगमाँ स्वयम आया है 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 ऐसे जमाई मिले और आप भी खुद ऐसे बनो कि कोई की जो बेटियां ले खराए हो उनके उपर नाम पर भी आच नहीं आए जा आज का आदमी क्या हो गया है ना तेरों पेट दूख है तो तूज आनमा की गुर प्रों सिर्दुगत तुम अर ये वासा नहीं होनी चिये प्रेम की वासा होनी चिये मान लखान मान लक्ष्मन के और पीर रगुवीरे त्रणपरा रगुनात मान लगा त्रणपरा जीरे मार पड़ती बच्चे पर वेहुस माउती आज वी क्यों भूल राए सब प्रेम को क्या बिदा चली है तू नहीं तो तू सही है भगवान जिस मंदिर में जो मुर्ती बिठाई जाती है उस मंदिर में दूसरी मुर्ती नहीं बढ़ती है सहाँ यह भारतिया धरम है कोई भी बें साल दो साल साल जाके चुप रहे साल दो साल सहले उसके बाद तूरे जीवन वो राज्जी करेगे उस घर में पर बस साल दो साल ही तो बस सुरू वाले तो जमिना रहा है अज एक दो साल वो जो बोले जैसे बोले क्योंकि मनुष्य का जगडा नमक कम या आलो कम या सबजी कम का नहीं होता है जगडा एक होता है किसी भी पराएगर में हमको सभाव समझने में साल दो साल लग जाते हैं सभाव और किसी का बडाओ कभी जगडा है तस लीश साल बाद में तो यह की करन से जगडा है कि उनका सभव आप ने समझे आपका सभव मैं सा भूल सकता हूं मैं सी कह सकते हूं बास उस ने कह दिया तो ने ऐसा कहा है सभाव समझना पड़ता है पुले कृष्णा का नहीं आला लेंकि ये हूँ सनेमा देखने जाओगे की भागवत सुनोंगे बोलो भागवत सुनोंगे है रस्ता निकाल लिया चुरे ने है लेकिन सनेमा जरूर देखना पर सीख भागवत से लेना बस जराद उड़ाईए दो चर वेटी खड़ी हो जरा अरानी लागे मने कारो कारो जमना जी को पानी लागे कारो कारो जमना जी को पानी लागे अरे आप लोग तारी को बजाओ हमसे का में अरानी को जाओ हो जाओ हो जानी में कारो जी करो जमनाजी तो कारी कारी रादा गोरी गोरी जमनाजी तो कारी कारी रादा गोरी गोरी दावन में दोमों मचावे परशाने की छोरी उनके जर्णों में जिन्द गानी दागें गानी दागें गानों जमनादीरो कारो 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 पानी दागें पारो डिन्द गानी दागें मारा दी दागें अधे बोट अधूड़ाइए ये जगन्नात परहुआ आधे बोट। आओ, लिले कुड़ता बेन पेल दिया हो, अइधर आइधर इधर निदर निदर, बंचे लोग, आओ, इना तो नहीं, जब रादे रावे कर दो ना भावे मान माखन मिश्री ना कोई और मिटाई दीवड ल्याने भावे माने राधा नाम मलाई दीवड ल्याने भावे माने राधा नाम मलाई राधा नाम में ये हो राधा नाम में सपर जिन्द गानी लागे ओ जिन्द गानी लागे तो पानो चमना दीरो कारो कारो पानी लागे मीठिरस से बारोडी राधारानी लागे मारानी लागे पानो जम नाधीरो कारो कारो पाणी लागे ओ रादेवो ओ रादेवो ओ रादेवो ओ रादेवो ओ रादेवो ओ रादेवो रादेवो ओ रादेवो ओ रादेवो स्री रादेवो लादे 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 के प्रारम में परासर नाम के रिशी हुए जो गंगा पार करते समय एक मचली बेचने वाले की जिमर की कन्या मिली सत्यवती जिसके सरीर से दुरगन दाती थी मचली की उसका नाम ता मच्च गंदा उसने परासर रिशी को गंगा पार कराया बाबा ने का भूल क्या लेगी उत्राई उसने का एक संत मेरी गंग नोका में बेटे है महराज मच्वियों के संग रहते रहते सरीर में बदू हो गई मेरा नाम मच्च गंदा है रिशी ने का जा आज एक संत के साथ बेटी है आज से तेरा नाम कमल गंधा होगा मस्य गंधा से क्या बन जई पराश्र रिशी ने उत्राई क्या लेगी कहां नहीं महाराज अब क्या चाहिए कहां तू नहीं लेगी पर मैं देता हूं जा तू गंगा से आने जाने वाले रिशियों को पार करती है इस पार से उस पार ले मैं उत्राई देता हूं तेरे गरव से ऐसा पुत्र होगा जो करोडों लोगों हो भावसागर से पार करेगा पराश्र रिशी की अपनी तवश्याती सत्यवती के गरव से भगवान वेधव व्यास का जन्म हुआ लेकिन व्यास जी वाइने का ना भगवान का जन्म नहीं हो था नोका में व्यास जी का पराकट्थे हुआ द्वीप में पैदा हुए इसले नाम पड़ा द्वाईपायन रंग के काले थे इसले नाम पड़ा क्रष्ण रेदों का विस्तार किया इसलिए नाम पड़ा व्याश पूरा नाम ता क्रश्ण द्वाईप आया ना व्याश पूरा नाम है भगवान वेदव्याश का सत्यवती ने का मैं कुमारी हो राप की तवस्या से प्रभु की मुझे प्राप्ती हो गई काजा आवाज लगाना बेदव्यास दोड़े आएंगे सत्यवती में कमलों की गंदाई महराज सांतनु ने विवा किया शांतनु की पहली पुत्नी गंगा चली गई थी तो महराज नहीं यहां से पुरुवन शकौरोवन से चला है सहाब फिर क्या था शत्यवती के दिव्या गंगा से गंगे भिश्म का जनम हुआ था जिसमें पिता की बहुत से वाकी थी प्रेजनों जब उसके पुत्रों के संतान नहीं थी तो वेदाव्यास भगवान को बुलाया गया एक रानी देखते पीली पड़ गई तो पंडो का जनम हुआ एक ने आँख मंद की तो धृत्राष्ट का जनम हुआ एक तो गईनी दासी को भेज दिया अंबा अंबाली के रंबाली अंबा नहीं गई तो दासी को भेजा तो विदूर का जनम हुआ यहां से कुर्वन्स पंडवन्ष की कथा सुरू हो जाती है दृत्राष्ट राजा अंदा था पर बड़ा था पर अंदा राजा गदी पर कैसे बेढ़ सकता है इसलिए छोटे भाई पंडू को गदी दे गई तराष्ट को सदा मलाल रहा जी मेरे आंख होती तो आज मैं गदी पर वेड़ता जब पंडू का निधन हुआ तो उसके बच्चे हुए तो उसने चाहा कि गदी तो मेरी है और इसके लिए उसने पंडू पर कितने भेंकर भेंकर अत्याचार किये कि भाई के बच्चे मर जाएं गदी वो पंसो गाउं में पंच गाउं भी नहीं देना जाता था क्योंकि वो आँख का अंधानी अखल का भी अंधा था अंत तो गत्वा महा भारत का भेंकर युद्ध हुआ श्रीमत भागवत की कथा शुरू कहां से होती है सत्रे पुरान लिखने के बाद भगवान वेदब्यास बेठे वे रो रहते आंखों में आशुते नारजी आए परासर ये महा भागव भवत भावत अकसिदा आत्मना परितुस्यति सारी रहे आत्मा माने शेव वा अबरों क्यों रहे हो उन्होंने का मैंने सत्रे पुरान लिखे लेकिन इतने लिख करके भी मुझे आनंद नहीं आ रहा है नारह जी ने का आप पुराणों में कमी हैं आप या कमी है का आपने दुनिया को सिक्सा देने के लिए दुनिया को प्रशन करने के लिए पुराण लिखी एक पुराण भगवान कृष्ण के लिए लिखिए जिसका नाम भावत रखिए क्योंकि भगवान को जब तक रिजाओ लोगे नहीं तुम्हें शंतौश प्राप्त होने वाला न कितना ही गीदत कांए आइंगाना काओ कितना ही पैसा कमाओ लेकिन गी तभी नहीं लगा तो वर धन उओं देकार होते है कि अधेय कारा है कर कि सो उस विद्या का क्या काओं जो प्रभु के गान में नारेजी ने बताया कि पहले जनम में मैं दासी का बेटा था, मेरी मा नोकरानी थी, मेरी मा नोकरानी थी, दासी का बेटा था, पिता का निधन हो गया था, बड़ी मुश्किल से मा ने पाल के पांच साल का किया, पांच बर एक भोष्यद डेते मुझे देते मैं भी शंतों में बेटकर किर्तन करता भजन करता अनंद लेता था बजमन में दासी का बेटा था चार महीने साधों की संगत की वेदवयाजी मेरे जंग जीवन का रंग बदल गया एकदम रंग बदल गया मेरी जिंदगी का इतना सुंदर रंग बदला मैने मातमाँ से गा मुझे साथ ले चलो मैं दासी का वेटा हूँ मातमा ने का नहीं नहीं भई अम साथों नहीं ले जा सकते तुमको लेकिन अहां एक मंत्र देते हैं नमु भगवते तुब्यं बाश्व देवाय धीमधी गुरुची एक मंत्र दे गए मातमों के जाने के बाद मैंने मंत्र जाब किया एक दिन सांप के काटने से मेरी मा मर गई पर अब मैं भजन में लग गया था मा का मरना भी मुझे उतना दुगदाई नहीं हुआ मैं जंगल में जाकर के बच्चमन में बेट गया और ओम नमव भगवतेवा शुदेवा ये जमानी नेतने लगे वे लिए पर दाशी का बेटा था तो क्या हुआ रंगत संगत सादूं की हुगे अच्छन संग किया तो आज जंगल में बेटा रहा एक दिन मेरी आखों में गोल-गोल-गोल घुमती एक स्वर लहरी आई रंजन रंजन पादे वजी पांसरी वजाते वे श्रकृष्ण मेरी तरह आ रहे थे भैरो पड़ा ए शद्गुरू इस दाशी के फुत्र को क्या देखे गए मैं जहां की करता हूँ बगवान कुछ नहीं गुरु का काम में भीज डालना प्र horrifying का में ओना प्रेम का पानी डालना तो आपका काम है कही लोग i was को मुषार लेने में बड़े हुषण हरे बड़े में को समय की खहते हैं ने प्रेम का मेरी आँख में प्रभू आ गए बुड़ाबे तक उसी मुर्ति को मैं देखता रहा और एक दिन मेरी आँख से उमुर्ति गाइब हो गई मैं रोया तो क्या देगा जो अंदर बेठा हुआ था वो आखास में दिखाई देने लगा भूले नारण भगवान ने की जै नारण तुमारी मुक्ती 84 लाख यूनियों के बाद होनी थी लेकिन तुमने ससंग किया इसलिए पहले ही मुक्ती देता हूँ जा अगले जनम में तु ब्रमा का बेटा बनेगा नारण तेरा नाम होगा नारण जी जा नारण ने बना प्रमा का बेटा बना प्रमा जी ने का इस्ट्रिष्टी बना मैंने का जो बिगड़ने वाली बनाने जिका बाएथा प्रमा जी ने गर से निकाल दिया मैं नारण के पास में गया भगवान ने का लक्ष्वी जी लक्ष्वी जी देखो कि वही लड़का है कल तक दाशी का बेटा था संतों का संग करने के बाद आज ब्रमा का नी मेरा बेटा बन गया मैं ने का प्रभो मेरा मन निलगता है त्षधान लक्षबेशी जरो मेरी विनाराण उड़ा के लाए doing और भगवान इपनी बेना बजाने की नारजी कहते मेरे हाथ पर और रखड़ी और जी एक दाशी का बेटा बगवान का बेटा वह शक्ता है ससंद्य प्रवाव सब एक बेरी इस बीना नारीजी की पीडा का नम क्या है पहले भी वी किसी ने भागवा चुनी है नारीजी बीना का नम चास्ट का रो आज कल पैसा मिलता है करोड़रुप्य मिले कि फृष्मा जाए नारती का नहां का नाही दे वतत्ता नुम्य नॉए नुषी दॉसी धेवड़त्था envelops ॕृण। यमानश्यराम्यम्द देवधत्व बीना मिल गई नारेजी कहते वजाता हूं अर्णीबून अरे आपके पास भी तो देवधत्व बीना है पेर की दप्त क्यां इसरीली तो देवधत्व बिना है भगवान ने दिया है यहां तरह जाओ उस्कोर्ण कि आलसी आलस में बेडा रहता है बिना के तार डेले छोड़ों के तो नहीं बजेंगे बिना के तार तो धन्से बजावता हुआ कि आलसी ओने आलस में ठोड़े अहंकारियों इतने तार खीचते है कि तूड़ जाते हैं बिना कद बज पबस्ति हुआ जमत्यमों नहीं जादा डेली और नहीं जादा जिदा राम जिदा राम जिदा राम जिदा राम बोल्यों बंगला खुब बन्या महराज जामे नारायन बोले तो बंगिला तुब बढ़्या महाराज जामे नारायन बोले यामे नारायन बोले तुब बढ़्या महाराज जामे तुब बढ़्या महाराज जामे तुब बंगिला तुब बढ़्या महाराज जामे नारायन बोले नारायन बोले पंचितत्व का बन्यार पींजड़ा जिसमें वो बोले याद रखी हो काया राम को मकान है काया राम को मकान है साची पुछो तो बढ़ो काम को मकान है पर मकान का मालिक बहुत दूर रखे और भला अदमी कभी चिठी भी नहीं बेचता है अरे मकान का मालिक कभी तो समाले मकान को काया राम को मकान है साची कुछो बढ़ो काम को मकान है पर मालिक बहुत दूर रखे और चिठी नहीं बेचता है एक दिन सोस्ता सोस्ता मालिक की एक बेरन चिठी आई मेरा ठिकाना था उसका नहीं था और खोली चिठी को तो पड़ा चिठी में लिगा दा मकान बाहर वीतर से साफ रखना समय समय पर भाड़ा चुकाते रहना नहीं तो मकान खाली करा लिया जाएगा और आदमी की जूनी से किसी जानवर की जूनी में भेज दिया जाएगा मकान ले लियो साफ सुत्रा नहीं कर रहे हो मकान बाहर वीतर से साफ रखना समय समय पर भडम तो वा दिया जायेगा और आद्मी की जोनी से ज्यादर की जोनी तो पक्री का पेटमें कोई सुवर कुख़ा के पेटमें मकान बारवीतर से साफ रखना बात तो समझ में आगी बार का म WhooNext of करने में तो आज । 1,000,000 breeka सावन चल गई है कि ततर्ट सजार रुपर का सेंफूचने लगे हैं एक एक लाक की सेंट की बोतल आने लगें अल्हाइए द नहीं नाप बाहर का साफ तो उससे कर लेते अंदर का साफ नाब नाम का कर लेते हैं नामनाम की साफ उनसे जो मन का मेल छुडाएगा जाएगा निर्वल्मन के दर्पन में राम का दर्शन पाएगा मकान बारवीतर से साफ रखना बात समझ में आ गई पर समय समय पर भाड़ा चुकाते रहना यह बात समझ में तो एक दिन बगवान की एक चिठी हो रहा है बगवान ने लिखा था मकान बारवीतर से साफ रखना समय समय पर भाड़ा चुकाते रहना और जब जब भाड़ा चुकाते इच्छा हो तब तक सत्सन कराते रहना भागवत कराते रहना रामेन कराते रहना पिंजरे वाली मैना भजन कर ले राम का पिंजरे वाली मैना भजन कर ले राम का पिंजरे वाली मैना भजन कर ले राम का पिंजरे वाली मैने ठागुर्जी से भुजा कहां रहते हो आप बगवानने का नारजी ना हम बसामी पेकुंद में नहीं रहते योगियों के दिलों में भी नहीं रहते मदभक्ता यहां मेरे भक्त भागत कराते हम तो चलो एक तेलीफोन लगाओं बगवान का बाद में कथा आज की फिर मिलते हैं तेकिन एक तेलीफोन की करना है मुझे टेलीफोन मेरे सामरे करना है मुझे टेलीफोन मेरे सामरे करना है मुझे टेलीफोन मेरे सामरे कम सकम माराज नमबर तो सही देओ एक पर मेरे लाग जागा पहला तो भोन मेने मथुरा लगाया घंती बजी घंती बजी तेव की जी ने उठाया गाना गए है गोकुल गामरे सच्चा नमबर मुहें देओगन शामरे सच्चा नमबर मुहें देओगन शामरे दोजा तो भोन मतु जासे वो खुब लगाया हमने दूजा तो फौन गो फुल में लगाया खंती बजी जसोदा जी ने भुठाया खंती बजी अशोदा जी ने उठाया जसोदा जी ने कहा मेरे पास भी नहीं है काना गए हैं जमना के घाटरे सच्चा नंबर मोहित्योजने शामरे सच्चा नंबर मोहित्योजने शामरे पीजा तो भौन जमोना पे लगाया गंती बजी गंती बजी वाल बालों ने उठाया काना गए हैं बरसाने गावरे सच्चा नंबर मोहित्योजने शामरे सच्चा नंबर मोहित्योजने शामरे गवालों ने का जमना गाट का नाम लेगा पे तो बरसाने गए जो था तो भौन बरसाने लगाया कोखा तो भून बरसाने लगाया घंती बजी घंती बजी रादार रानी ने गंती बजी रादार रानी ने उठाया लादा जी वोले मेरे पास भी नहीं है ता गः काज अगनात पुरियो आम ओन अड़ा जी गथा करे रहा ले विटे गया बढ़ तो गंतिवजी रादा रानी ने उठाया काना गए है सत संग कामरे सच्चा नमबर मोय देव भनिशा मुरे लादा जी ने खा मेरे पास भी नी पच्वा तो भौन सत्य संगत में लगाया गंतिवजी गंतिवजी श्री कृष्ण ने उठाया गंतिवजी श्री कृष्ण ने उठाया अरे महारा जित्ता भौन करेया मिल्या गणिया खाठी करतो न सिदो गंतिवजी जगनात ने उठाया यो ही है मेरो गावरे सक्षंग मेरो आमरे सच्चा नम्बर तुझे दिया गवाने सच्चा नम्बर तुझे दिया बगवाने आगया बगवान का जड़ा नम्बर नोट कर लिए इनको बगवान से मिलना नम्बर नोट कर लिजे प्रभु का नम्बर नोट जड़ा करना जीरो बन के दुनिया में रहना यही है भागवत का ज्यान जीरो मतलब करणियों वगवान में तो जीरो हाँ जीरा की कोई की मत को नया एक ठाकुर जी लागये जणई करोड लाकर बगवान जीरो बन के दुनिया में रहना यही है भागवत का साररे सच्चा नम्बर सच्चा नम्बर तुझे दिया भगवाने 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 रदे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे-र्दे पंशी नड़ पर उजमना कट़ पर शामकुडे में सेवा कोंज में और मंदिकेवन में वो गोबर घन में अनिसी गंगाबे पानि सरोबर तो सम्सरोबर सब कोई बोले आनिसी गंगा में मुखार बिंद में वो जती पुरा में पानेवर गाम में, मुसिल रोटा में, सही गाम में, वो परखंजी में, वा सोली गाम में, मदवन्दी में, शाम कुंड पे, वो राजा कुंड में, वो गोर्धन में, वो पीरी पोखर, पान सरोगर, मान कुणी पे, वो पान कुणी पे, वो पुंड गरी में, वा राजा कुं है और गर्भंग्रा में सब कोई बोले जोर से बोले मैंना बोलो ओ भाईया बोलो ओ पाली बोलो ओ भक्ति से बोलो ओ रादे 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 लादे रादे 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 जै जै श्री राव